तो हम यहाँ पे अपनी ग्रीन स्क्रीन पे नेविगेट हो चुके हैं। तो इसी तरह से आप यहाँ पे जिस तरह से चाहें वैसे इसको मॉडिफाई कर सकते हैं अपनी नीड के अकॉर्डिंग, तो ये उस तरह से काम करने लग जाएगा। Hello everyone, welcome back to the channel. तो आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं कि हम किस तरह से अपनी flutter एप्लीकेशन के अंदर यूनिवर्सल लिंकिंग को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। ये बहुत ही ईजी है। असल में यूनिवर्सल लिंकिंग क्या होता है कि अगर आपने देखा हो कि कभी आपको कोई व्हाट्सएप पे मैसेज आता है और आप नोटिफिकेशन से उस नोटिफिकेशन पे टैप करते हैं तो आप डायरेक्टली उस बंदे के चैट रूम में चले जाते हैं instead of going to your main WhatsApp app. तो ये यूनिवर्सल लिंकिंग और डीप लिंकिंग के ज़रिए ही होता है। डीप लिंकिंग और यूनिवर्सल लिंकिंग ये ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन क्या होता है कि जब आप कोई कस्टम स्कीम यूज़ करते हैं, लेट्स से आपकी व्हाट्स आपकी एप्लीकेशन का नाम है व्हाट्सएप, तो जब आप किसी एक एप्लीकेशन से दूसरी एप्लीकेशन में डेटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो तब आप जब scheme as a WhatsApp use करेंगे तब ये होगी डीप लिंकिंग। और अगर आप कोई यूआरएल यूज़ करते हैं जैसे वेब लिंक्स होते हैं, तो जब आप एचटीटीपी या एचटीटीपीएस इस तरह के लिंक्स को यूज़ करते हैं तो तब हम इसको यूनिवर्सल लिंकिंग कहते हैं। अब आपको पता होगा कि फायरबेस और बाकी जितने भी डीप लिंकिंग प्रोवाइडर थे उन सब ने डीप लिंकिंग को डेप्रिकेट कर दिया और वो सब इनकरेज करते हैं कि आप अब यूनिवर्सल लिंकिंग पे जाए। तो इस वीडियो में हम यही सारा सीखने लगे हैं कि हम यूनिवर्सल लिंकिंग को किस तरह से इम्प्लीमेंट कर सकते हैं और वो भी बगैर फायरबेस को यूज़ किए। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये हमारा वी एस कोड है और यहाँ पे हम एक प्रोजेक्ट को क्रिएट कर लेते हैं जल्दी से। तो प्रोजेक्ट का मैं नाम रख देता हूँ UniLink flutter ऐप और एंटर करेंगे तो ये हमारा एक प्रोजेक्ट क्रिएट कर देगा इधर। तो उसके लिए थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा जी। तो ये यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ से कुछ चीज़ों को रिमूव कर देता हूँ। लाइक ये हमारा होम पेज है तो मैं ये सारे को यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और इसके बाद ये होम प्रॉपर्टी भी रिमूव कर देंगे और ये कुछ कमेंट्स हैं इनको भी हम रिमूव कर देंगे। तो ये सब कुछ करने के बाद हमारे पास सिर्फ इतना सा कोड बच जाएगा। तो टाइटल भी लेट्स से हम इसको flutter यूनी लिंकिंग, ठीक है, हम इसका टाइटल भी चेंज कर देते हैं। ठीक है, तो हमारे पास बेसिक जो है वो ये है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हमने किसी लिंक के ज़रिए, बेशक वो डीप लिंक है या यूनिवर्सल लिंक है, हमने किसी स्क्रीन पे नेविगेट होना है। जैसे हमारी ऐप बंद होगी या जैसे हमारी ऐप चलेगी, हमने डायरेक्टली अपनी स्क्रीन पे नेविगेट होना है। तो इसके लिए हमें यहाँ पे डेमो पर्पस के लिए दो स्क्रीनें बनानी पड़ेंगी ताकि आपको सही से समझ आ पाए। तो मैं एक ग्रीन डॉट डॉट और यहाँ पे एक स्टेटलेस विजेट बता दूँ बना दूँगा ग्रीन स्क्रीन, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस कंटेनर को कलर दे देंगे। तो कलर इसका हम कलर स्टार्ट ग्रीन दे देंगे, ठीक है। और इसी तरह मैं यहाँ पे एक और स्क्रीन क्रिएट कर लेता हूँ जो कि होगी रेड डॉट डॉट, और ये भी हमारी रेड स्क्रीन होगी। आप अपने हिसाब से इस चीज़ को मॉडिफाई कर सकते हैं जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है। मैं बस आपको कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूँ, ठीक है। तो ये हमने दो स्क्रीन यहाँ पे क्रिएट कर ली। अब हमने क्या करना है कि सबसे पहले तो हम यहाँ पे अपनी यूनिवर्सल लिंकिंग का सेटअप करेंगे। तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक फ़ोल्डर बना लेता हूँ, लेट्स से सर्विसेज नाम से, ठीक है। और इसके बाद मैं यहाँ पे एक फ़ाइल बनाऊँगा यूनी सर्विसेज डॉट डॉट, और इसके अंदर मैं क्या करूँगा, मैं एक क्लास को क्रिएट कर लूँगा और इसको मैं यूनी सर्विसेज कह दूँगा, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे क्लास भी बना ली। अब क्लास बनाने के बाद हमने यहाँ पे यूनिवर्सल लिंकिंग को सेटअप करना है। तो उसके लिए हमें एक पैकेज की ज़रूरत है। तो मैं यहाँ पे एक पैकेज ऐड करूँगा जिसका नाम है uni links. ये फर्स्ट वन जो है इसको आपने सेलेक्ट करना है। तो इसको सेलेक्ट करते ही ये यहाँ पे ऐड होना शुरू हो जाएगा, तो आपको वेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब हमने यहाँ पे क्या करना है, हमने अपने यूनिवर्सल लिंकिंग को सेटअप करना है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं सबसे पहले तो यहाँ पे कुछ वेरिएबल्स को बना लूँगा अपनी आसानी के लिए। तो स्टैटिक और स्ट्रिंग, और यहाँ पे मैं इसको कह दूँगा code is equal to this thing, ठीक है। तो ये अभी कोड कोड जो है वो शुरू पे एम्प्टी होगा। और इसके बाद एक और वेरिएबल बनाते हैं जिसको मैं एज अ गेटर यूज़ करूँगा। ये असल में गेटर मेथड है, तो इसको मैं code is this will return us the code, ठीक है। और इसके बाद मैं एक और वेरिएबल बना लूँगा जो कि हमारा बूलियन होगा, और हम इससे चेक करेंगे कि हमारा कोड एम्प्टी तो नहीं है। और मैं इसको कह दूँगा हैज़ कोड, और ये हमें रिटर्न करेगा code dot is not empty. तो ये हमें ट्रू या फॉल्स को रिटर्न करेगा, ठीक है। ये भी हो गया। अब हम क्या करते हैं, हम इसके बाद हमारा एक रीसेट का मेथड बनाते हैं जिससे हम एक दफ़ा स्क्रीन पे आ गए तो हम बाद में अगर चाहें तो उस चीज़ को रीसेट भी कर पाएँ। तो मैं इसको एक रीसेट का मेथड बना लेता हूँ, और वो क्या करेगा, वो हमारे कोड को वापस से एम्प्टी कर देगा, ठीक है। तो ये काम भी हमने कर लिया। अब हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे एक यूनिवर्सल लिंकिंग हैंडलर बना लेते हैं। अब हैंडलर किस काम के लिए वो मैं अभी आपको बताता हूँ। हम यहाँ पे एक मेथड बनाते हैं यूनी हैंडलर, ठीक है, और इसके अंदर हम यूआरआई को पास करेंगे। अब ये यूआरआई आपको पता है क्या होगा, ये कोई लिंक होगा, तो यूआरआई और ये यूआरआई, और यहाँ पे हम इसको नलेबल रखेंगे। तो यहाँ हम इसको चेक कर लेते हैं कि भाई अगर तो हमारा URI dot dot is dot query parameters dot is empty, या तो ये एम्प्टी है या U R I is equal to null. तो इन दोनों केसेस के अंदर हमने क्या करना है, हम यहाँ पे रिटर्न कर जाएंगे इस मेथड के अंदर से, मतलब हमने यहाँ पे कोई भी ऑपरेशन पास नहीं करना। तो ये हो गया। और ठीक है, वो कहता है अच्छा ये पहले ही नल होगा, तो हम इसको उठा के यहाँ पे रख लेते हैं इस कंडीशन से पहले। ठीक है, तो यहाँ पे हम इसको यू आर आई और इसको हम ऐसे कर लेते हैं कि इसकी भी वैसे ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो ये भी हो गया। ठीक है, अगर तो ये एम्प्टी होगा या नल होगा तो ये कोई भी परफॉर्म नहीं करेगा ऑपरेशन, लेकिन अगर ये ऐसा नहीं होता तो हम एक मैप बना लेते हैं। जैसे कि हमें पता है कि यू आर आई लिंक होगा तो उसके अंदर से हम पैरामीटर्स को गेट कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पे U R I dot query parameters और इसके अंदर से मैं अपने कोड वाला पैरामीटर गेट कर लूँगा। तो अब ये क्योंकि नलेबल है तो हमें यहाँ पे कुछ भी नल अवेयर ऑपरेटर लगाना पड़ेगा। तो मैं इसको कह देता हूँ कि भाई तुम ऐसे करो कि स्ट्रिंग ऑफ डायनामिक और नो नो इसको भी हमें स्ट्रिंग ही रखना पड़ेगा। और यहाँ पे आएगा क्यूरी पैरामीटर्स और इसको भी हम यहाँ से अभी रिमूव कर देते हैं तो ये फिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारे पास पैरामीटर्स आ गए जितने भी हमने गेट करने थे। अब हम इसके अंदर से वो कोड वाला गेट कर लेते हैं। तो उसके लिए एक स्ट्रिंग बनाते हैं received code is equal to param और इसके अंदर से हम कोड, वरना हमें रिटर्न खाली कर दो। ठीक है, तो ये भी हमारा यहाँ पे काम हो गया, ये हमारा बन गया हैंडलर मेथड। अब हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे एक इनिट मेथड बना लेते हैं जिससे हमने अपनी यूनिवर्सल लिंकिंग सर्विस को इनिशियलाइज़ करना है। तो वो भी काफ़ी इजी है। हम यहाँ पे एक मेथड बनाते हैं स्टैटिक इनिट और ये हमारा इन असिंक्रोनस मेथड होगा। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पे ट्राई कैच को यूज़ करना है और ट्राई के अंदर हम रखेंगे कि भाई एक फाइनल यूआरआई है जो कि नलेबल है और URI is equal to await और अवेट ये क्या करेगा, गेट इनिशियल यूआरएल। ठीक है, तो इस चीज़ को हम यहाँ पे अभी इंपोर्ट कर लेते हैं। तो इसको इंपोर्ट हो जाना चाहिए, क्यों नहीं हुआ, गेट इनिशियल यूआरआई, ठीक है। तो ये यूआरएल नहीं था, ये यूआरआई था, तो ये हमने यहाँ पे इसको कर लिया। अब हमारे पास जो भी लिंक था, जैसे हमारी ऐप ओपन हुई तो जो भी लिंक हमें रिसीव होगा वो इसके अंदर सेव कर लेंगे। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं कि अपना जो यूनी हैंडलर है उसको ये यूआरआई पास कर देंगे, ठीक है। तो ये पास कर दिया तो ये इन सभी चीज़ों को चेक करेगा और अगर तो इसके अंदर ये कोड हुआ तो इसके अंदर ये रख लेगा, और अगर ना हुआ तो फिर ये हमें यहाँ पे कोई ना कोई बता देगा कि भाई इसके अंदर कोड है या नहीं है। अब हम यहाँ पे थोड़ी इसकी एरर हैंडलिंग कर लेते हैं। तो अगर तो प्लेटफॉर्म एक्सेप्शन होगी तो उस केस के अंदर हमने क्या करना है, हम यहाँ पे चाहते हैं कि भाई अगर प्लेटफॉर्म एक्सेप्शन है तो तुम क्या करो, यहाँ पे लॉग कर दो। लॉग अभी तुमने क्या करना है, तुम यहाँ पे इसको कह दो कि भाई failed to receive the code, और यहाँ पे ऑन लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा अगर तो प्लेटफॉर्म एक्सेप्शन यानी कोड नहीं आया। और अगर हमारा कोड आया लेकिन उसकी फॉर्मेट ठीक नहीं है तो उस केस में तुम क्या करो, तुम यहाँ पे इस एरर को कैच कर लो और तुम हमें यहाँ पे इसी को कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। तो कॉपी और यहाँ पे पेस्ट करके मैं इसका एरर चेंज कर दूँगा, रॉन्ग फॉर्मेट कोड रिसीव्ड, ठीक है। तो ये दो हमने यहाँ पे कर लिए जो कि हैंडल करेंगे इस चीज़ को। इन सभी चीज़ों के बाद हमने क्या करना है कि हमने यहाँ पे अपनी जो स्ट्रीम है उसको स्टार्ट करना है। तो U R I link stream dot listen. तो इसके बाद क्या होगा कि भाई हम यहाँ पे लिसन करेंगे जो जो चेंजेस हमारे पास रिसीव होते रहेंगे। तो मैं इसको क्या करता हूँ, इवेंट को यू आर आई नल लेवल रखूँगा और यहाँ पे यू आर आई कर दूँगा। और क्योंकि ये एक लिसनर है तो ये सिंक्रोनस होगा, तो इसके अंदर हम क्या करते हैं, अभी हम यहाँ पे इसको कह देंगे कि भाई यू आर आई हैंडलर और sorry not U R I uni handler, और इसके अंदर हम यू आर आई पास कर देंगे। तो ठीक है, हमने यहाँ पे इसको यू आर आई दे दिया। अब हम क्या करते हैं कि अगर तो इस चीज़ के अंदर कोई एरर आ जाता है ऑन एरर, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, उस एरर को कैच करेंगे और यहाँ पे हम लॉग कर देंगे। लॉग हम किस तरह से करेंगे, हम यहाँ पे इसको कह देंगे कि भाई ऑन यू आर आई लिंक एरर, और इसके अंदर हम देख लेंगे कि हमें कौन सा एरर रिसीव हुआ है। ठीक है, तो ये हमने अपनी सारी फाइल बना ली है यूनिवर्सल लिंकिंग की। तो इसके बाद हम यहाँ पे जाते हैं अपने मेन में, और यहाँ पे आने के बाद टॉप पे हम जाएंगे और यहाँ पे पहले तो इसको सिंक्रोनस बना लेते हैं, और इसके बाद यहाँ पे widget flutter binding dot ensure initialized, और उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे यूनी सर्विसेज, ठीक है, इसको कॉल करेंगे डॉट इनिट। तो यहाँ पे हम इसको इनिशियलाइज कर देंगे इस मेथड को, और यहाँ हम इसका अवेट करेंगे और उसके बाद हम अपनी ऐप को स्टार्ट करवाएंगे। ठीक है, तो ये काम भी हमने यहाँ पे कर लिया। यहाँ पे हम एक फ़ाइल को क्रिएट कर लेते हैं ताकि हम यहीं से नेविगेट कर पाएँ। तो उस फाइल को क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ पे एक और फाइल को क्रिएट करता हूँ, सॉरी उस क्लास को क्रिएट करने के लिए एक और फाइल को क्रिएट करता हूँ जो कि होगी कॉन्टेक्स्ट यूटिलिटी डॉट डार्ट, और यहाँ पे क्लास को क्रिएट करेंगे कॉन्टेक्स्ट यूटिलिटी, और इसके अंदर हमने क्या करना है, पहले तो हमने एक ग्लोबल की को क्रिएट करना है। तो इस क्लास के अंदर हम क्या करते हैं, एक वेरिएबल बनाते हैं स्टैटिक फाइनल जो कि ग्लोबल की होगा, और ये की किस टाइप से होगी, ये नेविगेटर स्टेट की की होगी। तो इसको यहाँ पे हम इसका नाम रख देते हैं नेविगेटर की, और इसको इक्वल कर देंगे हम ग्लोबल की नेविगेटर स्टेट, और यहाँ पे हम इसको ओके कर देंगे। तो अभी इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा, तो मैं मटेरियल को इंपोर्ट कर लेता हूँ, और इसके बाद हम यहाँ पे इसका एक गेटर मेथड भी बना लेंगे जो कि होगा ग्लोबल की ऑफ नेविगेटर स्टेट, और इसको गेट और नेविगेटर की, और ये हमें रिटर्न करेगा हमारी नेविगेटर की को। ठीक है, तो ये हमने यहाँ पे की बना ली। अब हम यहाँ पे एक कॉन्टेक्स्ट बना लेते हैं, तो बिल्ड कॉन्टेक्स्ट जो कि नलेबल होगा, और इसका हम एक गेटर बना लेते हैं कॉन्टेक्स्ट इज़ इक्वल टू, और यहाँ पे हम क्या कहते हैं कि भाई तुम ऐसे करो कि तुम हमें यहाँ पे navigator dot overlay dot context ला के दो। ठीक है, तो इसको हम यहाँ से ऐसे कर लेंगे। तो अब हमें इस नेविगेटर की ज़रूरत है, तो हम ये नेविगेटर कहाँ से ला सकते हैं? हम यहाँ पे एक स्टैटिक नेविगेटर स्टेट नलेबल होगा ये, वो बनाएंगे और इसका एक गेटर बनाएंगे नेविगेटर, जो कि हमें रिटर्न करेगा नेविगेटर की डॉट करंट स्टेट। ठीक है, तो ये हमें यहाँ पे इस चीज़ को रिटर्न करेगा और यहाँ पे हम नल चेक लगा देंगे तो ये ओके हो जाएगा। ठीक है, तो हमने यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट भी गेट कर लिया। अब हम क्या करते हैं, मेन में जाते हैं और मटेरियल ऐप के अंदर नेविगेटर की की जगह हम कॉन्टेक्स्ट, कॉन्टेक्स्ट यूटिलिटी इंपोर्ट करते हैं। अ, एक second, context utility dot navigator की। ठीक है, तो ये हमने यहाँ पे इसको दे दिया। अब हम वापस से इस मेथड में आते हैं अपने यूनी सर्विसेज में। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि अगर तो हमारा जो रिसीव्ड कोड है वो इक्वल होता है कि ग्रीन, तो हम क्या करना चाहते हैं, हम यहाँ से नेविगेट हो जाएंगे। तो मैं यहाँ पे करता हूँ नेविगेटर डॉट पुश, तो मटेरियल इंपोर्ट कर लेंगे। ठीक है, तो नेविगेटर डॉट पुश और इसके अंदर हम क्या करेंगे, मटेरियल पेज राउट, और यहाँ पे हम इसको नेविगेट कर देंगे अपनी ग्रीन स्क्रीन पे। ठीक है, तो ग्रीन स्क्रीन पे हमने इसको नेविगेट करवा दिया और यहाँ पे हमें कॉन्टेक्स्ट की भी ज़रूरत है, तो उस कॉन्टेक्स्ट के लिए हम कॉन्टेक्स्ट यूटिलिटी डॉट कॉन्टेक्स्ट, हाँ यहाँ पे डॉट कॉन्टेक्स्ट कर लेंगे, तो ये हमारा यहाँ पे फिक्स हो जाएगा। तो ये क्योंकि नलेबल है तो हमें यहाँ पे नलेबल लगाना पड़ेगा। Wait a second, can not be assign to the build context, तो इसके साथ हम ये स्टैरिक लगा देंगे। ठीक है, तो अगर तो ग्रीन कोड हुआ तो हमने ग्रीन स्क्रीन पे नेविगेट होना है, एल्स हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम रेड स्क्रीन पे नेविगेट हो जाएंगे। तो ये सारे को हम सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ से हम रेड स्क्रीन कह देंगे। ठीक है, तो ये हमने यहाँ पे कोड कर लिया। अब मेन चीज़ रह गई कि हम यहाँ पे जाएं अपने एंड्रॉयड में ऐप के अंदर सोर्स और मेन, और यहाँ पे हमने मैनिफेस्ट के अंदर आना है और यहाँ पे हमने कुछ चेंजेस करने हैं ताकि हमारी ऐप के अंदर Deep Link या यूनिवर्सल लिंक सही से इम्प्लीमेंट हो पाए। तो सबसे पहले तो ये जो सिंगल टॉप है हमने इसको सिंगल टास्क ये चेंज कर देना है और इसके बाद हमने ये रिसाइज़र के बाद आना है और यहाँ पे हमने एक इंटेंट फ़िल्टर स्टार्ट करवाना है। तो इंटेंट फ़िल्टर स्टार्ट करवाएंगे और साथ ही उसको हम क्लोज़ कर देंगे, ठीक है। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपने गलत नहीं करनी। अगर ये गलत होगी तो फिर आपकी ये फंक्शनैलिटी काम नहीं करेगी। तो इसके बाद हमने क्या करना है, हमने एक एक्शन को क्रिएट करना है और इस एक्शन के अंदर हमने क्या करना है, एंड्रॉयड और यहाँ पे नेम इज़ इक्वल टू और यहाँ पे हमने क्या करना है, Android dot intent dot action dot view. अब ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैं बार बार आपको कह रहा हूँ कि अगर इसके अंदर कोई मिस्टेक होगी तो फिर आपकी फंक्शनैलिटी काम नहीं करेगी और ज़्यादातर लोगों की इसी चीज़ में प्रॉब्लम आ जाती है, तो वो समझते हैं कि पता नहीं कोड के अंदर कोई मसला है। तो ये चीज़ आपने केयरफुली इसको इम्प्लीमेंट करना है। कैटेगरी डॉट डिफ़ॉल्ट और साथ ही हमने इसको भी क्लोज़ कर देना। इसी तरह हम एक और क्रिएट करेंगे कैटेगरी और एंड्रॉयड और यहाँ पे हम नेम इज़ इक्वल टू ये और यहाँ पे Android dot intent dot category dot browsable, ठीक है। तो अभी आपको अगर आपने एंड्रॉयड ज़रा भी नहीं की तो आपको इस चीज़ का आइडिया नहीं होगा कि ये क्या है। हम बेसिकली यहाँ पे कह रहे हैं कि हम एक इंटेंट ऐसा स्टार्ट करना चाहते हैं जो कि डिफ़ॉल्ट यानी डिवाइस के अंदर से ही ओपन हो या किसी लिंक के ज़रिए ओपन हो, तब भी ये चीज़ इसको डिटेक्ट करे और हमारा जो काम है मतलब उसको नेविगेट करवाना है वो नेविगेट करवाए। उसके बाद हमने यहाँ पे डेटा पास करना है। तो डेटा के अंदर हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे एंड्रॉयड स्कीम ये एंटर करेंगे और यहाँ पे एच टी टी पी एस रखेंगे। अब ये जो स्कीम है ये शुरू में मैंने जो आपको बताया था कि स्कीम क्या चीज़ होती है, जब हम यूनिवर्सल लिंकिंग को यूज़ कर रहे होते हैं तो हमने एच टी टी पी या एच टी टी पी एस को यूज़ करना होता है, और जब हम डीप लिंकिंग को यूज़ कर रहे होते हैं तो तब हम यहाँ पे कुछ भी दे सकते हैं। लेट से मैं Baaba Devs ये भी दे सकता हूँ। तो अभी क्योंकि यूनिवर्सल लिंकिंग है तो एच टी टी पी एस, और उसके बाद हमने यहाँ पे एक होस्ट प्रोवाइड करना है। तो ये होस्ट क्या चीज़ होती है, ये कोई भी आपका डोमेन हो सकता है, कोई भी वेबसाइट हो सकती है जहाँ पे आपने कॉन्फ़िगरेशन की हो कि भाई जब भी हमारी, हमारा जो यूज़र है वो जब भी इस पेज पे आए तो डायरेक्टली हम क्या करें, हम अपनी मोबाइल के अंदर एप्लीकेशन को ऑन कर दें। तो हमने यहाँ पे वो पास करना है। तो ये भी मैं आपको कॉन्फ़िगर करना सिखाऊंगा नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में, पर अभी के लिए आप इसको देख लें कि मैं किस तरह से इसको सेटअप कर रहा हूँ। तो यहाँ पे होस्ट मैं एक प्रोवाइड कर देता हूँ। तो one seven one six six one one six dot web dot app, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे अपना एक डेटा भी बना लिया है, ठीक है। तो ये हमारा डीप लिंकिंग के हिसाब से हमने इसको कॉन्फ़िगर कर लिया है। अब हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे इसको यूनिवर्सल लिंकिंग के हिसाब से भी कॉन्फ़िगर करते हैं। तो इसी चीज़ को कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे इसको पेस्ट करेंगे। ये दो चीज़ें आपने लाजमी रखनी है इसके अंदर। अब दूसरे वाले में क्या होगा, हमने यहाँ पे Android auto verify is equal to true कर देना, ठीक है। और उसके बाद ज़्यादा कुछ चेंज आपको करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपने ऐसे ही इसको रखना है और सेव कर देना है, ठीक है। तो ये भी हमने सेव कर दिया। अब हमने क्या करना है, हमने एक फ़ाइल को क्रिएट करना है। वो फ़ाइल कौन सी होगी, वो बेसिकली <clears throat> ठीक है, तो ये भी काम हमने यहाँ पे कर लिया है। अब हम क्या करते हैं, हम अपनी एप्लीकेशन को स्टार्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पे अपना एमुलेटर ऑन कर लेता हूँ और उसके अंदर हम इस ऐप को रन करेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे ऐप रन हो चुकी है और एरर भी आ चुका है कि भाई आपका नेविगेटर की तो नल है और इनिशियल राउट जो है वो भी नल है। तो नेविगेटर की हमने इसको प्रोवाइड किया हुआ है, लेकिन इनिशियल राउट्स वो हमने इसको पास नहीं किए। तो हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे मटेरियल ऐप के अंदर ही एक राउट्स बना लेते हैं और ये क्योंकि लिस्ट होगी तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सॉरी not list, ये मैप होगा। तो हम इसके अंदर एक लेट्स से एक और स्क्रीन हम बना लेते हैं इधर ही, जो कि एक इनिशियल राउट होगा। तो मैं यहाँ पे S T L initial screen और इसको मैं यहाँ पे कंटेनर और इसका कलर, कलर स्टार्ट वाइट कर दूँगा, ठीक है। तो राउट हम यहाँ पे बनाते हैं और उसके, उसके अंदर मैं इसको कह दूँगा कि भाई अगर तो स्लैश है तो इसका मतलब है कि ये हमारा इनिशियल स्क्रीन है, ठीक है। अगर तो ये है तो ये हमारी इनिशियल स्क्रीन है। और इसको हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम रिटर्न करवाएंगे, ठीक है। और एक दो स्क्रीन और हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं कि भाई अगर तो इसी को कॉपी करेंगे, पेस्ट और पेस्ट, और यहाँ पे मैं इसको कह देता हूँ ग्रीन और इसको मैं कह देता हूँ रेड, और इनिशियल स्क्रीन इसकी जगह मैं ग्रीन कह दूँगा ग्रीन स्क्रीन और इसकी जगह मैं इसको रेड कह दूँगा और इनको इंपोर्ट कर लूँगा। ये बेसिकली हमने क्या किया, यहाँ पे नेम्ड राउट्स बना दिए। तो हम चाहें तो ये जो हमारी है यूनी यूनी सर्विसेज, इसके अंदर हम यहाँ पे पुश नेविगेटर को यूज़ करें तो हम यहाँ पे पुश नेम्ड को भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अभी ठीक है जो है हमने उसी के साथ कंटिन्यू करना है। ठीक है, तो ये हमने बना दिया। अब हम क्या करते हैं कि एक दफ़ा ऐप को रीस्टार्ट कर लेते हैं ताकि अगर कोई इश्यू है तो वो हम देख पाएँ। ठीक है, तो यहाँ पे कोई इशू नहीं आया। तो अब हम क्या करते हैं, हम इस ऐप को मिनिमाइज़ कर देते हैं। ऐप को मिनिमाइज़ कर दिया तो अब हम सोचते हैं कि हमें ना कोई लिंक मिला है, लेट से मैंने आपके साथ कोई लिंक शेयर किया और आपने जब उस पर टैप किया तो instead of going to the website हम अपनी ऐप के अंदर ही उस लिंक को ओपन करवा पाएँ। तो एक और चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इसके अंदर ये जो हमारी यूनी लिंकिंग की ऐप है, अगर हम इसके ऐप इन्फो में जाते हैं और यहाँ पे हम ओपन बाय डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे लिखा आ रहा है वन वेरीफाइड लिंक। अगर हम इसकी इन्फो पे क्लिक करते हैं तो इसको, हाँ, ये ओपन हो गया। ठीक है, तो इसकी इन्फो के अंदर वन वेरीफाइड लिंक आ रहा है कि this link is verified and automatically opens in the app. जब भी ये वाला लिंक हमारी पूरी डिवाइस के अंदर कहीं पे भी ओपन होगा तो ये ऑटोमेटिकली हमारी इस वाली एप्लीकेशन को ऑन कर देगा। तो हम यहाँ पे इसको ट्राई कर लेते हैं। हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे एक मैसेज को ओपन कर लेते हैं, एक मैसेज लिखते हैं और इस किसी को भी सेंड कर देते हैं वन टू थ्री, और यहाँ पे हम अपना अब मैसेज टाइप करते हैं, open the following link to go to our app. ठीक है, तो ये हमारा हो गया। अब हम इसके अंदर क्या करते हैं, अपना एच टी टी पी एस, तो एच टी टी पी एस और इसके अंदर हम अपना लिंक पास करते हैं जो कि है F I R T U T O R I L dot और one seven one one six dot web dot app और इसके बाद स्लैश एंटर करेंगे और यहाँ पे कोड, क्योंकि हमारा हमने जो पैरामीटर रखा है यहाँ पे, अगर आप देख पाएँ कहाँ पे गई हमारी फ़ाइल, तो यहाँ पे यूनी, तो आप यहाँ पे ये कोड देख पाएँ तो हमने ये कोड इसको पास करना है। तो हम एज आ पैरामीटर कोड और यहाँ पे इसको कह देते हैं कि कोड जो है ना ये रेड होगा। ठीक है, तो ये हमने रेड कर दिया। अब हम यहाँ पे इसको सेंड करते हैं तो ये हमने यहाँ पे इसको सेंड कर दिया। अब हम क्या करेंगे, ये ऑटोमेटिकली उसको ये लिंक डिटेक्ट हो गया। तो अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली हमारी ऐप के रेड स्क्रीन पे आ चुका है, हालांकि हमने यहाँ पे लिंक को पास किया था। बैक आते हैं तो ये वापस से हमारा होम पेज आ जाएगा, इससे भी बैक आते हैं। अब हम क्या करते हैं, इसी लिंक को कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे पेस्ट करते हैं और यहाँ पे रेड की जगह मैं इसको ग्रीन कह देता हूँ, ठीक है, ग्रीन कह देंगे, सेंड करेंगे। तो जब जैसे ही मैं इस लिंक पे क्लिक करूँगा तो हम यहाँ पे अपनी ग्रीन स्क्रीन पे नेविगेट हो चुके हैं। तो इसी तरह से आप यहाँ पे जिस तरह से चाहें वैसे इसको मॉडिफाई कर सकते हैं अपनी नीड के अकॉर्डिंग, तो ये उस तरह से काम करने लग जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे कि हमने अपनी वेबसाइट को किस तरह से कॉन्फ़िगर करना है ताकि वो हमारे एप्लीकेशन को स्टार्ट कर पाए, ना कि हमारी वेबसाइट पे नेविगेट हो। तो नेक्स्ट वीडियो में ये सारा सीखेंगे। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।